नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Ayodhya top agriculture में। तो किसान साथियों, आज की इस नई वीडियो में आपके लिए बहुत ही खास ये वीडियो है, तो वीडियो को अंत तक देखना, इसमें आपको अच्छी से अच्छी जानकारी मिलने वाली है, कई सारे दवाइयों के बारे में अच्छी सी जानकारी। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले रोग दिखाता हूँ, पौधा दिखाता हूँ। तो ये मेरा प्लांट जो है ये एक बीघे खेत में है और ये बयालीस छाछठ वैरायटी है, जो इस पौधे की हाइट कम से कम इस समय पर छः फीट के लमसम हो चुकी है, पाँच से छः फीट की हाइट हो चुकी है। तो चलिए मैं उस रोग को दिखाता हूँ। तो ये इस रोग के लिए दवा नहीं, जादू का काम करेगी ये दवा। मैं जो दवा डाला था किसान साथियों, उसके दो दिन बाद बारिश हो गई, तो इसी कारण वो दवा काम नहीं करी है, तो इसीलिए मैं दूसरी दवा का प्रयोग किया हूँ। तो ये जो रोग लगी हुई है आप लोग देख सकते हो, कुछ किसान भाई नए हैं तो उनके लिए ये रोग जो है इनको दिखाना हो सकता है, क्योंकि ये रोग शुरू से अगर लग जाती है किसान साथियों तो ये आखिरी तक छोड़ने का नाम नहीं लेती है। तो ये दवा काफ़ी ज़्यादा हानिकारक है टमाटर के पौधे के लिए, क्योंकि ये धीरे धीरे ऊपर की साइड को इसी प्रकार से बढ़ते हुए जाती है, यहाँ पर पत्तियों के ऊपर के कल्ले तक बढ़ जाती है, तो वहाँ से जो है ख़त्म करना मुश्किल ही नामुमकिन हो जाता है। अगर आप शुरुआती के दौर पे इस रोग का बचाव नहीं करते हैं तो ये रोग जो है बहुत ही तेज़ी से बढ़ती है और ये बहुत ही हानिकारक भी होती है, खास करके टमाटर के पत्तियों के लिए। इसके बाद ये धीरे धीरे करके आपके फलों में लगना शुरू हो जाती है। तो ये अगेती झुलसा इसका नाम दिया जाता है। और पत्तियों पर जो काले काले टाइप के कोहरे के समय में लगने लगते हैं तो वो पिछेती झुलसा होती है। तो किसान साथियों, यकीन करते हैं आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगती है, तो अगर हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलेगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर देना। और हाँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे WhatsApp group और टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के हमारे WhatsApp group को ज्वाइन कर लेना और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, ताकि आपको किसी भी प्रकार की जानकारी लेना हो तो वहाँ से आप हमसे चैट करके पूछ सकते हैं। तो इस पौधे में कहीं कहीं पर अधिक अत्यधिक मात्रा में रोग लगी हुई, तो चलिए वीडियो में आपको दवा का नाम बताता हूँ। तो सबसे पहले किसान साथियों, आपको स्ट्रेप्टोसाइक्लिन ले लेना है, एक पैकेट जो है दो टंकी में इसका प्रयोग करना है आपको, और इसको जो है पानी में डाल करके गर्म करना है। इसको बिना गर्म करिए, गर्म किए हुए इसका प्रयोग नहीं करना है, बिना गर्म किए। और ये करजेट है, डुपोंट, ड्यूपोंट करजेट, ये आपको दिखाई पड़ रहा होगा, यम आठ है। और ये देखो इसमें मैंकोजेब का प्रयोग किया, मैंकोजेब है और एक दवा और भी है। तो इसमें आपको ये जो है पैकेट एक, एक पैकेट जो है सौ ग्राम का होता है और सौ ग्राम की पैकेट आपको ये दो से ढाई टंकी में इसका प्रयोग करना है, यानी कि अट्ठारह लीटर की टंकी होती है। तो एक टंकी में आपको अठारह लीटर पानी में इसका प्रयोग जो है दो से ढाई टंकी में आप कर सकते हो। तो मैं पाँच टंकी की दवा बना रहा हूँ। किसान साथियों, मेरे यहाँ दवा की मशीन को जो दवा से छिड़काव किया जाता है उसको टंकी बोलते हैं। तो ये जिंक, जिंक चिल है, इसका भी प्रयोग हम पाँच टंकी में करेंगे। ये जिंक जो है पौधे की पत्तियों पर जो है हरियाली लाएगी अच्छी तरीके से। और जो स्टेप्टोसाइक्लिन बताया था किसान साथियों, वो जो है रोग को वहीं पर रोक देता है। और ध्यान रहे किसान साथियों, ये आपको जो है इन दवाइयों को ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो अलग अलग बाल्टियों में ही घोलना, क्योंकि काफ़ी समय तक दवा एकत्रित रहती है। ये जी फाइव दवा है और ये ये दवा बहुत ही अच्छी है। ये टॉनिक का रूप, टॉनिक के रूप में काम करेगी और ये 40 एम एल एक टंकी में इसका प्रयोग करना है। बहुत ही अच्छी इसका भी रिजल्ट है किसान साथियों। तो आपको लेकर के चलते हैं आगे और दिखाते हैं। तो किसान साथियों, मैं इसमें आपको 40 एम एल ये जो ढक्कन होता है इसी से 40 एम एल नाप सकते हैं, लेकिन मेरे में पूरा लगेगा तो इसलिए मैं पूरा डाल दे रहा हूँ। पाँच टंकी में इसका प्रयोग करना है। और आपको किसान साथियों ध्यान रहे, मैं इतनी दवा का प्रयोग किया हूँ। इसके बाद ध्यान रहे, अगर आप बरसात के समय में इन दवाइयों का प्रयोग करते हैं, इन दवाइयों को ना किसी भी दवा का प्रयोग करते हैं सिर्फ रामबाण छोड़ करके, तो ये जो है चिपक का प्रयोग ज़रूर करना किसान साथियों, क्योंकि चिपक डालने से जो होता है ये पत्तियों में दवा अच्छी तरीके से चिपक जाती है। क्योंकि ठंडी का मौसम है तो कोहरा जो है काफ़ी टाइम तक पड़ा रहता है, तो इसीलिए। और आपको इसके बाद दवा को जो है पानी से डाल लेना है। इसके बाद आपको लेकर चलते हैं टंकी के पास। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैं जो है किसान साथियों यहाँ पर पानी डाल लिया हूँ। आधे टंकी पानी डालने के बाद दोनों में से एक एक गिलास दवा का प्रयोग करूँगा। और दवा डालने के बाद आपको लेकर चलता हूँ। आज आप अपने खेत में मैं आपको दिखाता हूँ किस प्रकार से। तो ये किसान साथियों, मैं ही इस खेती यहाँ पर खेती करता हूँ। ये आप मेरी उम्र देखकर किसी प्रकार का भयभीत मत होना, क्योंकि मैं जो है आपको जो दवा बताता हूँ खुद प्रयोग किया हूँ, इसी इसी के बाद इसका वीडियो बनाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस प्रकार से अगर आप डंडी से जो है दवा को मशीन को चलाकर, नाजिल को चलाकर अगर आप इसमें डंडी के सहारे से ये पानी को अच्छे से हिला देते हैं तो दवा अच्छे से घुल जाती है। किसान साथियों, अगर आप दवा का प्रयोग करने से पहले डिब्बे को या फिर किसी प्रकार के डिब्बे को दवा का दवा में डालते हैं तो उसको हिला ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि जो है जो है दवा अच्छी तरीके से मिक्स हो जाती है। तो आपको लेकर के चलते हैं अपने खेत के पास किसान साथियों, तो इसमें आपको दवा डाल के दिखाएंगे। तो मैं आप अपने खेत के पास आ रहा हूँ आपको लेकर के। तो आपको दवा किस प्रकार से डालना है किसान साथियों, इसका भी मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा। तो ये वीडियो में आपको इस प्रकार से एक साइड जो है दवा का प्रयोग करना है, क्योंकि पौधा अधिक हाइट जो है बड़ी हो चुकी है। तो ये किनारे की लाइन थी, इसीलिए इस पौधे की हाइट थोड़ी सी कम है, नहीं तो ये जो है बीच में जो है जो पौधा है तो उसकी हाइट पाँच से छः फीट के लमसम हो हो चुकी है। तो ये आपको जो है दवा इसी प्रकार से डालना है किसान साथियों। इस प्रकार से दवा डालने पर बहुत ही अच्छी तरीके से दवा का रिजल्ट आता है। तो हल्के स्लो मोशन में ही आपको दवा का प्रयोग करना है, बहुत तेज़ी से नहीं भागना है, क्योंकि ये दवा किसान साथियों बहुत ही आवश्यक है। तो यकीन करते हैं आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी।
तो इस चैनल पर आपको खेती से रिलेटेड अच्छी से अच्छी, टमाटर से रिलेटेड अच्छी से अच्छी वीडियो मिलती रहती है किसान साथियों। तो अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करके वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। और हाँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे WhatsApp group और टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के हमारे WhatsApp group और टेलीग्राम का लिंक, टेलीग्राम के लिंक को ज्वाइन कर लेना, ताकि आपको वीडियो में किसी प्रकार की दिक्कत आती है या खेती से रिलेटेड किसी प्रकार की जानकारी लेना हो तो वहाँ से आप हमसे चैट करके पूछ सकते हैं। तो किसान साथियों, मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में। अगली वीडियो जो है बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि मैं बताऊंगा पत्तियों में सड़न रोग से कैसे बचाव किया जा सकता है पौधे में। तो मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में।